रायपुर के अंदर तीन दिन से। आज इतनी बड़ी घटना हुई कि आप जिस रूप में Pawan khera जी को उतारा गया, उसके प्रोटेस्ट में सभी नेता लोग उतर गए और धरना दिया है। ये घटना देश नहीं दुनिया भर के अंदर हमारे देश की बदनामी करवाएगी। ये सरकार चाहती क्या है? क्या प्रधानमंत्री जी को, गृह मंत्री जी को नॉलेज में नहीं है ये? कोई मान सकेगा इस बात को? क्या उनके बगैर नॉलेज के इस प्रकार कोई हिम्मत कर सकता है? बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति बनती जा रही है देश के अंदर। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि लोकतंत्र को खतरा हो रहा है, संविधान की धज्जियाँ उड़ रही है। rahulgandhi जी का मकसद जो था, भारत जोड़ो यात्रा क्या था? यही तो था। महँगाई और बेरोजगारी पर ध्यान दिया नहीं जा रहा है, तनाव बढ़ता ही जा रहा है, हिंसा बढ़ती जा रही है। वो प्रेम की बात करते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति बनती जा रही है। मुझे बहुत चिंता लगी हुई है कि ये किस रूप में देश की दिशा में जाएगा, किसी को नहीं मालूम है। अहम घमंड काम नहीं आएगा इनका। आम जनता इनके अहम को, घमंड को धराशायी कर देगी, इनको मालूम नहीं पड़ेगा। इसलिए मुझे कहते अफसोस है कि आज लंबा राजनीतिक जीवन हमने बिताया है, इंदिरा जी को बदनाम करते थे कि इमरजेंसी लगा दी है। आज इमरजेंसी के बुरे हालात हैं, कम से कम उन्होंने कानून का सहारा लेकर के इमरजेंसी लगाई थी और जनता ने उस वक्त भी उसको पसंद नहीं किया, इसलिए चुनाव में हार गए थे। ये तो बिना घोषित किए हुए इमरजेंसी से इमरजेंसी बड़ी लगा दी है। कितने पत्रकार, साहित्यकार और लेखक जेलों में बंद है, किसी को मालूम है? केरला का पत्रकार आया था, वो डेढ़ साल बंद रहा, सुप्रीम कोर्ट से उसको जमानत मिली है। क्या क्या हो रहा है देश के अंदर, बहुत चिंताजनक बात है। देशवासियों को मैं समझता हूँ इन बातों में गौर करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए, मनन करना चाहिए और जहाँ बस चले।